जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे BSSHARMAbhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, पूष मास के शुक्ल पक्ष में 10 जनवरी सोमवार को अष्टमी तिथि है। इसे मां अष्टमी कहा जाता है, इसे रुद्र अष्टमी भी कहा जाता है, क्योंकि मां रुद्र का व्रत इसी अष्टमी तिथि को रखा जाता है। आपकी कैसी भी मनोकामना हो, ऐसा कोई काम जो बहुत दिनों से आपका अटका हुआ है, काम बनने का नाम ही ले रहा, मेरे भोले बाबा की कृपा से इस दिन अगर एक वस्तु शिवलिंग पर चढ़ा दी जाए तो निश्चित रूप से वो काम सिद्ध हो जाएगा। अगर आपकी पुत्र प्राप्ति की, नौकरी की, धन प्राप्ति की, शादी की कैसी भी इच्छा है, इस इच्छा को मन में रख करके आप ये वस्तु शिवलिंग पर जरूर चढ़ा देना। दोस्तों, उसकी सारी जानकारी दे रहे हैं, परंतु उसे जानने से पहले जो भी भक्तजन हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक BSSHARMAbhardwaj चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर दें, जिससे हमारी वीडियो का प्रति अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आपको करना यह है, आपको ये उपाय 12:25 से पहले ही कर लेना है, क्योंकि 12:25 तक प्रातः काल से लेके 12:25 तक ही अष्टमी तिथि का संयोग रहेगा। आपको करना यह है कि इस दिन स्नान से शुद्ध होकर के, शुद्ध वस्त्र धारण करके एक लोटा पानी लेना है। अगर तांबे का या पीतल का लोटा हो तो सबसे अच्छा है। उस लोटे पानी में आपको जो है थोड़ी सी गंगा जल डाल लेनी है। अगर गंगा जल नहीं है तो आप गंगा जी का 7 बार नाम ले लो तो गंगा जी का वास हो जाता है। उसमें आपको 11 दाने चावल के, साबुत चावल के दाने होने चाहिए, उसमें डालने हैं। उसके बाद आपको हरी मूंग के 11 दाने उसके अंदर डालें।
और भगवान शिव जी की पूजा के लिए जाएं, साथ में एक बेल पत्र जरूर ले जाएं। बेल पत्र का जो पत्ता होता है, तीन तरफ जिसके पत्ते होते हैं, तीन पत्तों का एक डंडी में लगे होते हैं, जो ब्रह्मा विष्णु महेश के स्वरूप होते हैं, बीच में डंडी आदि शक्ति की स्वरूप होती है, उस पत्ते को एक पत्ता कहा जाता है। एक, तीन, सात जैसी भी इच्छा है वैसे लेके जा सकते हैं। और आप साथ में थोड़ी सी हरी घास भी ले जा सकते हैं और जाकर के आपको अपनी मनोकामना बोलते हुए शिवलिंग पर वो जल अर्पित कर देना है। हरी घास लेकर के गणेश जी के आगे रखनी है और थोड़ी सी हरी घास आप जो नंदी भगवान के सामने रख दें और जो हरी मूंग के दाने हैं उन्हें नंदी भगवान के आगे रख देना और जो चावल के दाने हैं वो गणेश जी पर अर्पित करने हैं और जो बेल पत्र है वो बेल पत्र भोले बाबा पर शिवलिंग पर अर्पित करनी है। ये करके पर ध्यान रखें, बेल पत्र का पत्ता जब चढ़ाते हैं तब चिकनी साइड नीचे की तरफ होती है और आप चिकनी साइड में जिधर बेल पत्र का चिकना पत्ता होता है उधर की साइड में चंदन से ओम नमः शिवाय या श्री राम जरूर लिखें, क्योंकि भगवान शिव जी को राम अति प्रिय हैं, राम नाम का उच्चारण करते हैं। अर्पित करके और एक घी का दीपक भोले बाबा के सामने जला देना। केवल इस उपाय को करें और जब वापिस आए पीछे मुड़कर के ना देखें। केवल इस उपाय को करने मात्र से भगवान शिव जी की कृपा से आपके जीवन में आ रही रुकावटें दूर होंगी और सभी प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, इस उपाय को जरूर करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक और शेयर जरूर करें। और दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें, माघ का महीना प्रारंभ होने वाला है। कार्तिक का महीना, माघ का महीना और बैसाख का महीना, तीन महीने अति श्रेष्ठ होते हैं। तीनों महीनों में दान पुण्य पूजा पाठ अक्षय हो जाते हैं। माघ के महीने की कथा के साथ साथ नित्य प्रति हम एक ऐसा उपाय बताएंगे जिसको आपको नित्य प्रति का किस दिन क्या करना है, अगर उसको उपाय को रोज के रोज छोटे छोटे उपाय होंगे जो आप घर में भी आसानी से कर सकते हैं, उनको करने से आपके जीवन की हर प्रकार की समस्या का समाधान हो जाएगा। कैसी भी समस्या हो, इस बार आप करके देखना।
माघ मातम की कथा 17 जनवरी से प्रातः के 5 बजे हम चैनल पर डाल देंगे, आप जरूर सुने। दिन के किसी भी समय सुन सकते हैं और उस उपाय को आप कभी भी कर सकते हैं। नित्य का नित्य उपाय भी बताया जाएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा अपने रिश्तेदारों में, दोस्तों में शेयर करें, जिससे उनको पुण्य के भागी बने, उनका भी कार्य सिद्ध हो, तो आपको स्वतः ही पुण्य की प्राप्ति होगी। आप सभी भक्तों को जय श्री कृष्ण।